दोस्तों आज के इस video में हम बात करेंगे हिमाचल प्रदेश पुलिस कांस्टेबल का फॉर्म आपको कैसे भरना है। स्टेप बाय स्टेप में सभी प्रोसेस आपको इस video में बताने जा रहा हूँ। ये भर्ती जो होने वाली है एक हज़ार अट्ठासी पदों पर होगी। बारहवीं पास कैंडिडेट इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इस भर्ती में खास बात यह है कि पहले आपका फिजिकल होगा, बाद में आपकी जो है रिटर्न होने वाली है। पहले मैं बेसिक जानकारी बताऊँगा कि इसमें क्या आपकी हाइट होनी चाहिए, कितने चेस्ट होनी चाहिए, इसके अलावा रनिंग कितने मिनट में कितने किलोमीटर की करनी है। फिर इसी video में फॉर्म भरने का जो भी प्रोसेस है मैं आपको इस video में दिखाऊंगा। video अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। ऐसे अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आगे भी इस प्रकार के जो भी अपडेट होगा आपको मिलता रहेगा। फिलहाल अपने स्क्रीन पर चलते हैं, इस भर्ती के बारे में पूरी डिटेल जानकारी बताते हैं कि कैसे इसका फॉर्म फिल करना है।
दोस्तों अभी आप देख पा रहे होंगे हम हिमाचल प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन के जो ऑफिशियल Website है इस Website पर है। यहीं पर देखेंगे आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन में एडवर्टाइजमेंट इन्होंने जारी किया है। यहाँ पर HP Police Constable जो कि फीमेल के लिए नोटिफिकेशन है और यहाँ पर मेल के लिए है। आप जब इस पर क्लिक करेंगे तो दोनों के लिए नोटिफिकेशन आपके सामने डाउनलोड होकर आएगा, जिसमें पूरी जानकारी बताई गई है कि किस कैटेगरी में कितनी भर्ती होने वाली है, मेल के लिए कितनी है, फीमेल के लिए कितनी है और भी डिटेल जानकारी बताए गए हैं। एक बार मैं आपको शॉर्ट में इसका पूरा डिटेल इन्फॉर्मेशन देता हूं, फिर आगे मैं फॉर्म भरने का स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताऊंगा। जैसे इसका ऑनलाइन आवेदन 4 अक्टूबर से स्टार्ट किए गए हैं, 24 अक्टूबर तक आवेदन चलेंगे। एप्लीकेशन फ़ी की बात की जाए तो जनरल ईडब्ल्यूएस को छः सौ रुपये, S C S T O B C को डेढ़ सौ देने हैं। फीमेल के लिए कोई एप्लीकेशन फ़ी नहीं लग रहे हैं। एज लिमिट जो है एक एक दो हज़ार चौबीस के अनुसार काउंट किए जाएंगे। मिनिमम आपका 18 साल, अधिकतम जो है 36 साल, बाकी एज में रिलैक्सेशन है। क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो बारहवीं पास होनी चाहिए। बाकी वैकेंसी की डिटेल देख सकते हैं कि किस कैटेगरी में फीमेल के लिए कितने सीटें हैं, मेल के लिए कितने हैं, वो जानकारी आपको मिल जाएगी। कुल मिलाकर एक हज़ार अट्ठासी पदों पर मेल फीमेल दोनों के लिए भर्ती प्रक्रिया होने वाली है। चयन प्रक्रिया की बात की जाए तो इस भर्ती में सबसे पहले आपकी जो है फिजिकल टेस्ट होगी, फिर आपकी रिटन टेस्ट होगी, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी, फिर मेडिकल होगी, फिर ज्वाइनिंग प्रक्रिया होगी। अब देखिए फिजिकल स्टैंडर्ड के बारे में जानकारी आपको जानना बिल्कुल जरूरी है। जैसे बाकी कोई मेल कैंडिडेट है तो इनका हाइट 5.6 जो फीट है वो होनी चाहिए और चेस्ट के बारे में जानकारी आपको दिए गए हैं। वही कोई फीमेल कैंडिडेट है तो उनका जो हाइट है इतना होना जरूरी है। इसके अलावा जो पीईटी होगा जिसमें आपकी रनिंग होगी, तो रनिंग के लिए बताया गया कि मेल को जो है 1500 मीटर का रनिंग साढ़े पाँच मिनट में करने हैं, फीमेल के 800 मीटर का तीन मिनट पैंतालीस सेकंड में करने हैं।
हाई जंप जो होंगे 1.3 मीटर का तीन चांस मिलेंगे। फीमेल को बताया गया 1.10 मीटर का तीन चांस आपको दिए जाएंगे। 100 मीटर का जो रेस होगा जिसके लिए आपको 14 सेकंड दिए जाएंगे, फीमेल को 17 सेकंड है। ये सभी जानकारी है, डॉक्यूमेंट के बारे में जानकारी मिल जाएंगे। ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, डायरेक्ट उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आ जाएंगे। यहाँ पर आने के बाद एक ऑप्शन मिलते हैं ऑनलाइन अप्लाई का, जिसके सामने आप जब क्लिक करेंगे तो सबसे पहले आपको जो है ओ टी आर रजिस्ट्रेशन करने होंगे। आप इस पर क्लिक करेंगे। मैं लिंक जो दिया हूँ डायरेक्ट आपको यही लिंक मिलेगा, आप डायरेक्ट इस पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर आने के बाद एक ऑप्शन मिलता है न्यू रजिस्ट्रेशन का, जिसके सामने आपको क्लिक करना है। फिर आपके सामने सभी टर्म एंड कंडीशन आता है। सबसे पहले आपको अपना ईमेल आईडी, अपना मोबाइल नंबर देना है। यहाँ से कोई भी एक सेक्रेटरी क्वेश्चन आप चयन करेंगे, उसका जो भी आंसर है आप यहाँ पर देंगे। एक पासवर्ड क्रिएट करना है। ध्यान ये रखिएगा कि पासवर्ड में आपको हमेशा जो है ए बी सी डी का कोई भी बड़ा अक्षर, कोई भी छोटा अक्षर, कोई भी सिंबल, कोई भी अंक आपको उपयोग करना है। इस प्रकार का पासवर्ड एक्सेप्टेबल होता है। उसी पासवर्ड को दोबारा से डालेंगे, कैप्चा कोड को डालेंगे, I agree करेंगे और रजिस्टर वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी देखने को मिलेगा, बोलेगा कि श्योर है, आप यहाँ पर इस वाले विकल्प पर क्लिक करें। इस प्रकार आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होता है। अब यहाँ पर देखिए आपको जो है ईमेल और जो मोबाइल नंबर है इस पर एक एक्टिवेशन कोड गया होगा।
अब मैं अपने ईमेल आईडी को जब लॉगिन किया तो यहाँ पर देखेंगे एक यूजर एक्टिवेशन का लिंक इन्होंने भेजा है। यहाँ पर देखेंगे एक लिंक दिया गया है, सिंपली इस वाले लिंक पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हैं थोड़ा सा आपको वेट करना है। यहाँ पर आपके नंबर पर जो OTP भेजे गए होंगे उस OTP को यहाँ पर डालना है और सबमिट वाले विकल्प पर क्लिक करना है। इस प्रकार आपका जो अकाउंट है सक्सेसफुली जो है यहाँ पर एक्टिवेट हो जाता है। अब आप यहाँ से लॉगिन हो सकते हैं।
इस प्रकार इसको आप वेरीफाई कर सकते हैं। कई बार क्या होता है कि आपको OTP आने में प्रॉब्लम होती है तो यहाँ से इसको रिसेंड कर सकते हैं। उसके बाद सिंपली यहाँ से होम वाले विकल्प पर आप क्लिक करेंगे। फिर यूजर आईडी में जो आपको मिले हैं अभी यूजर आईडी उससे डालेंगे, पासवर्ड भी आपको मिले होंगे, ईमेल को चेक करेंगे उससे डालेंगे, फिर इस कैप्चा कोड को फिल करेंगे, लॉगिन करेंगे। हालांकि आपने पासवर्ड खुद ही सेट किया होगा उससे डालकर आप लॉगिन करेंगे। उसके बाद इस प्रकार का डैशबोर्ड आएगा जहां पर इन्होंने क्लियर बताया है कि जहां पर जो स्टार बना है वो जानकारी मैंडेटरी है, वो आपको देना ज़रूरी है, और जहां पर हच लगा है वो जानकारी आपको अच्छे से फिल करना है, बाद में कोई चेंजेस करने का ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर सबसे पहले एप्लीकेंट का नाम बताना है, तो जो भी आपका नाम होगा पहले नाम लिखेंगे और यहाँ से एक टाइटल, जैसे मिस्टर अगर आप लड़का है तो एम आर एस वो चुनेगी, जो कोई लड़की है या कोई विवाहित महिला है तो एम एस चुनेगी। तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ से अपना टाइटल चुनेंगे, अपना नाम लिखेंगे। डी ओ बी के लिए यहाँ पर कैलेंडर मिलता है, सबसे पहले साल जो महीना हो उससे बढ़ा घटाकर उसे चुने, फिर यहाँ से डेट को चयन करेंगे। जेंडर बताएंगे, पिताजी का जो भी नाम होगा उनको पहले टाइटल चुनकर पिताजी का नाम लिखेंगे, माताजी का जो भी नाम है आप माताजी का नाम लिखेंगे। आपकी शादी हो चुकी है तो मैरिड अन्यथा अनमैरिड पे क्लिक करें। आपके शरीर में कोई ऐसा निशान हो जो कटा का हो जला का हो तो उसके बारे में जानकारी देनी है।
अगर आप हिमाचल प्रदेश से बिलोंग करते हैं तो डोमिसाइल ऑफ एचपी चुनेंगे। अगर आप बोनाफाइड ऑफ हिमाचल प्रदेश है तो उसको चुनेंगे। वही कोई लोग हिमाचल प्रदेश से दसवीं बारहवीं की जो है पढ़ाई किया है तो वो चुनेगा। अगर मान लीजिए इनमें से तीनों ऑप्शन आपका नहीं है, अगर आप अदर स्टेट वाले हैं तो नन ऑफ these वाले ऑप्शन को चुनेंगे तो फिर आपसे पूछेगा कि आप किस स्टेट से बिलोंग करते हैं, आप अपना स्टेट को यहाँ से बताएंगे। साथ में कैटेगरी आपका अनरिजर्व रहेगा, ये ध्यान रखिएगा, क्योंकि अदर स्टेट वाले जब भी किसी भी स्टेट का फॉर्म अगर भरते हैं तो आपको अनरिजर्व में ही काउंट किए जाते हैं। अब वही देखिए यहाँ पर अगर आप हिमाचल प्रदेश वाले होंगे तो आपको कैटेगरी डालने का ऑप्शन मिलता है, आप अपना कैटेगरी को चयन करेंगे, ये ध्यान रखिएगा। उसके अलावा सब कैटेगरी आपसे पूछी जाती है, वो आप बताएंगे। यहाँ पर सब कैटेगरी पूछेगा कि यदि आप एचपी में जो है गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, मतलब हिमाचल प्रदेश में, तो ठीक करें, अन्यथा इसको ऐसा ही छोड़ें। नेशनलिटी में आपको इंडियन चयन करना है, रिलीजन बताना है कि किस धर्म से आप बिलोंग करते हैं। अगर आप माइनॉरिटी से बिलोंग करते हैं तो एस करें, अन्यथा नो वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर पूछ रहा है आप अपना जो है रजिस्ट्रेशन किए हुए हैं एम्प्लॉयमेंट ऑफिस में, तो एस नो में जानकारी देंगे। उसके बाद सबमिट वाले विकल्प पर क्लिक करना है। इस प्रकार आपने जो भी जानकारी दिया है उसका एक बार प्रीव्यू आता है, जानकारी को चेक करें, जानकारी सही है तो सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करें, गलत है तो कैंसिल कर कर उससे सुधार करें। जैसे ही आप सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं आपसे पूछेगा आप श्योर है, यहाँ पर इस वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। फिर आप अगले स्टेप में आते हैं जिसमें आपसे कॉन्टैक्ट डिटेल पूछी जा रही है, जैसे आपका मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी मिलेगा ही, आपका करस्पॉन्डेंस एड्रेस जो भी होगा जिस भी अकॉर्डिंग लिखते हैं, जैसे मान लीजिए आपका विलेज होता है तो विलेज लिखिए, कॉमा लगाकर पोस्ट ऑफिस लिखिए, कॉमा लगाकर पुलिस स्टेशन लिखिए, इस प्रकार जानकारी को दीजिए। फिर अपना पिन कोड देंगे, जो भी आपका स्टेट है, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट पड़ता है उसको बताएंगे। अगर आपका करस्पॉन्डेंस परमानेंट दोनों सामान्य है तो इस चेक बॉक्स पर टिक करेंगे, दोनों फिल होगा। अलग अलग है तो अलग अलग जानकारी को फिल करना है, सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। फिर ये जानकारी भी आपको श्योर है पूछेगा, उसको इस कर कर आगे बढ़ेंगे। अब आप क्वालिफिकेशन वाले डिटेल में आते हैं, जिसमें सबसे पहले क्वालिफिकेशन में मिलता है ऐड न्यू क्वालिफिकेशन, जिस पर क्लिक करेंगे। सबसे पहले आपको मैट्रिकुलेशन की जानकारी देनी है, मैट्रिकुलेशन के बारे में पूछ रहा है, क्वालिफिकेशन में टेंथ चुने। अब इसमें जो है आपको जनरल ही रहेगा, साथ में बोर्ड बताएंगे कि किस बोर्ड से आपने पास आउट किया है, उस बोर्ड का नाम लिखेंगे दसवीं के बारे में। स्कूल यानी जो दसवीं आपने किया है किस स्कूल से किया है, स्कूल का नाम लिखेंगे। अब यहाँ पर आपसे सब्जेक्ट पूछ रहा है, जैसे मान लीजिए दसवीं में आपने हिंदी पढ़ा है, मैथ पढ़ा है, इसके अलावा साइंस पढ़ा है, सोशल साइंस पढ़ा है, तो ये सभी जानकारी क्या करें आपको लिखना है कॉमा लगाकर। मैं डेमो के लिए कुछ भी लिख रहा हूँ, आपका जो सब्जेक्ट होगा मार्कशीट में देखिए कॉमा लगाकर उसको जरूर बताइए। साथ में आप यहाँ पर बताएंगे कि जो रिजल्ट है आपका वो पास है या अपेयरिंग है, वो जानकारी देंगे।
कब आपने उससे पास आउट किया है, यहाँ से पासिंग ईयर को बताएंगे और उसके बाद नीचे आएंगे तो आपकी क्या परसेंटेज है वो जानकारी आपको बतानी है। इसके अलावा जो सर्टिफिकेट मिले होंगे आपको, सर्टिफिकेट नंबर होगा उसको डालेंगे। वो सर्टिफिकेट कब इशू हुआ है, कैलेंडर मिलता है यहाँ से, पहले उसको जो है साल को आप अपने अकॉर्डिंग बढ़ा घटा सकते हैं, जो महीना जो डेट होगा इस प्रकार उससे चयन करेंगे। इसके अलावा वैलिडेट अप टू ये देना ज़रूरी नहीं है, अगर आपके सर्टिफिकेट पे दिए हैं तो दीजिए, अन्यथा इसको छोड़ दीजिए, क्योंकि जहां स्टार बना है वही जानकारी देनी कंपलसरी है। जो भी सर्टिफिकेट होगा उसको आपको दो एम बी से नीचे में पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड करना है, उसको यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, फिर सेव क्वालिफिकेशन वाले विकल्प पर क्लिक करना है। इस प्रकार डिटेल ऐड होगी। अब जैसे मैंने दसवीं भी पास किया, ट्वेल्थ भी पास किया, तो यहाँ पर मैं अब अगला डिटेल इंटरमीडिएट को डालूंगा। इंटरमीडिएट में आपको यहाँ पर जो है आपने साइंस, कॉमर्स, आर्ट किससे पढ़ाई किया है वो जानकारी आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। अब कोई ट्वेल्थ मान लीजिए यहाँ पर साइंस से किया है, उसका यहाँ पर देखिए सब्जेक्ट मिल ही नहीं रहा है, तो आप यहाँ पर जनरल वाले ऑप्शन को चूज करेंगे। फिर यहाँ पर आपको जो है बोर्ड बताना है, किस बोर्ड से आपने जो है इसे पास आउट किया है उसको यहाँ पर लिखिएगा। फिर किस कॉलेज से आपने पढ़ाई किया है या किस स्कूल से बारहवीं किया वो बताएंगे। अब यहाँ पर सब्जेक्ट में सभी सब्जेक्ट ऐड करेंगे। जैसे मान लीजिए आपने साइंस पढ़ा था तो साइंस में आपने फिजिक्स पढ़ा होगा, केमिस्ट्री पढ़ा होगा, मैथ पढ़ा होगा, इंग्लिश पढ़ा होगा, तो इस प्रकार सभी सब्जेक्ट को ऐड कर दीजिए कॉमा लगाकर। उसके बाद रिजल्ट आपका परसेंटेज सॉरी पास है या अभी अपेयरिंग है वो जानकारी देंगे। उसके बाद कब आप इसे पास आउट किए हैं वो जानकारी आप यहाँ से बताएंगे। जो भी परसेंटेज होगी वो जानकारी आपको देनी है, सर्टिफिकेट नंबर देंगे और सर्टिफिकेट कब इशू हुआ वो डेट आपको बतानी है, फिर इसको भी आपको सेव करना है। इसके अलावा अगर मान लीजिए आपने ग्रेजुएशन भी किया है तो ऐड पर क्लिक कर कर आप ग्रेजुएशन को ऐड कर सकते हैं, पीजी किया उसको ऐड कर सकते हैं। मल्टीपल ऑप्शन है, जो भी आपने किया है उसको आप ऐड कीजिए, मिनिमम बारहवीं होनी ही चाहिए। अगर आपके पास कोई एडिशनल क्वालिफिकेशन है, जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो एडिशनल में आपको कुछ कोर्सेज का नाम मिलेगा, उसको भी आप ऐड कर सकते हैं, है तो नहीं है तो इसको आप कैंसिल कर सकते हैं और सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। आप डॉक्यूमेंट अपलोड वाले में आते हैं, जिसमें सबसे पहले आपको फोटोग्राफ अपलोड करनी है। फोटोग्राफ आपका 10 के बी से 100 के बी के बीच होगा, ये ध्यान रखिएगा। बाकी उनका जो भी गाइडलाइन है बताया गया कि फ़ोटो आपका हाल का होना चाहिए। फ़ोटो का बैकग्राउंड हमेशा ध्यान रखें कि एक कलर का हो। फ़ोटो जब भी क्लिक करें विदाउट कैप, विदाउट चश्मा, ये सब आप ध्यान रखेंगे तो फोटो को आप अपलोड करेंगे। फिर यहाँ से सिग्नेचर को अपलोड करना है, फिर अपलोड वाले विकल्प पर क्लिक करना है। उसके बाद नीचे में एक ऑप्शन मिल जाएगा सेव एंड नेक्स्ट का, जिस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपसे वर्क एक्सपीरियंस के बारे में पूछ रहा है कि आपके पास कोई वर्क एक्सपीरियंस है तो ऐसा करें, बताए कि किस ऑर्गेनाइजेशन में किया, कब से कब तक काम किया, किस पोजीशन पे था, किस प्रकार का सेक्टर था, गवर्नमेंट या प्राइवेट, आपका वर्क प्रोफाइल क्या था, ये सब दें। नहीं है तो आप नो करिए, ये जानकारी देने की ज़रूरत नहीं है। आप सिंपली सेव एंड नेक्स्ट वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे।
उसके बाद आपका जो प्रोफाइल है वो 100% कंप्लीट हो चुका है। इतना आपको करने की आवश्यकता होगी। उसके बाद एक ऑप्शन मिलता है होम का, जिस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का डैशबोर्ड आएगा, जिसमें आप जिस भी पोस्ट के लिए एलिजिबल होंगे वो पोस्ट खुलकर आता है। अप्लाई करने के लिए अप्लाई वाले विकल्प पर क्लिक करना है। अब उसके बाद यहाँ पर अप्लाई वाले विकल्प पर फिर से आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर बताया भी गया है कि इसके लिए क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, वो आपको देख लेना है। अब जैसे ही यहाँ पर क्लिक करते हैं तो एप्लीकेशन फॉर्म में कुछ जानकारी आपसे यहाँ पर पूछी जाएगी, जैसे सेंटर आपको चुनने होंगे, उसके बाद होम डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ पर बताने होंगे। साथ में पूछ रहा है कि एनसीसी सर्टिफिकेट अगर आपके पास है तो एसनो में जानकारी दे। बाकी नीचे आएंगे तो टेंथ और ट्वेल्थ की जो आपके सिंगल पीडीएफ में ही आपके जो सर्टिफिकेट है अपलोड करने होंगे। इसके लिए सबसे अच्छा उपाय है कि आप गूगल में कन्वर्ट जेपीजी टू पीडीएफ लिखेंगे या वेबसाइट मिलेगा। अब मान लीजिए आपके जो टेंथ का सर्टिफिकेट और ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट अलग अलग है, चूज फाइल पे जाए, यहाँ पर मान लीजिए मेरा टेंथ का ये है, ट्वेल्थ का ये है, दोनों को मैंने सेलेक्ट किया। यहाँ से ओपन वाले विकल्प पर क्लिक करूंगा और कन्वर्ट टू पीडीएफ पे क्लिक करूंगा तो ये पीडीएफ बन चुका है। डाउनलोड करेंगे, ये डाउनलोड हो गया है। अब इसको मैं यहाँ पर अपलोड करूंगा। एनसीसी सर्टिफिकेट होल्डर है, एस करेंगे तो उसको भी आपको अपलोड करना है, चेकबॉक्स पर टिक करना है, सबमिट एप्लीकेशन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर पूछेगा श्योर है आप सबमिट करना चाहते हैं, आप यहाँ से जानकारी को पहले एक बार देख ले, सभी सही है तो आप यहाँ पर सबमिट पर क्लिक कर कर इस वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे, आपका जो फॉर्म है वो सबमिट होगा। अब जो भी एप्लीकेशन फ़ी आपको लगता है वो देखने को मिलेगा। पे करने के लिए आपको सबमिट वाले विकल्प पर क्लिक करना है, इस वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना है। फिर यहाँ पर देखेंगे आपके सामने पेमेंट के लिए पूछेगा कि आपको किससे पेमेंट करना है, तो ये पेमेंट को चुनकर यहाँ से आपको जो ऑप्शन मिलते हैं नेट बैंकिंग से करना है, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, तो ऊपर वाला ही ऑप्शन मिलता है पेयू का, जिस पर क्लिक कर कर आप सबमिट करेंगे। फिर आपको पेमेंट करने का ऑप्शन मिलता है, आप स्कैन कर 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 सकते हैं, UPI, credit card, debit card, net banking, जिस भी मदद से करना है पेमेंट कर कर इसका प्रिंट आपको लेकर अपने पास सुरक्षित रख लेना है।
दोस्तों अभी आपने देखा मैंने इस भर्ती के बारे में पूरी डिटेल जानकारी दिया। आशा और उम्मीद करता हूं आपने पूरी जानकारी समझा होगा। तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।